बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम पीर सब्जालेनी मद्य एश्याने मुसाफरी चैप्टर नमबर नाइंटीन ठैबरना अईतिहासिक स्थड़े मीर साहेबे जंगली गाएं खुश गाउनी जे गोठवन करिया पिहती ते अतिशे उप्योगी पुर्वार थे बीर जंगली गाएं पर सवारी करी ने एक पच्छी एक बिजू मत्थक पसार करी रहिया हता अने जेम जेम ते वो आगर बचता गया तेम तेम ते वोने खुश गाई नी उप्योगित ता जणावा लागी कारण ते वो अत्यन साक्डा साथे खर बच्रा मारगे थी पसार थे रहिया हता चडान अने उत्रान पण पुश कर आउता हता आवा मारगे घोडा तदन नकामा थे पड़त जारे खुश काई खुबज सावचे थी अने सरर तार थी आवा मारगे थी रस्तो कापती हती ते जंगली गाई तरीके उडखाती हती परन्तु अहीं ते जर्राई जंगली नोती जणाई बलके खुबज थरेल अने बुद्धिवान होई तेम जणाई हती खुदाई जानवर मा पन केवी खुब़ी अने सिफातों मकी छे दर्रेक जानवर ने तेने कोई ने कोई खुबी आपी छे अने ए खुबी अनते तो इंसान नाज काम मा आवे छे इंसान माटे रबिल आलमीन अल्लाहे अनेक विद वस्तुओ आ जगत पर मोकली छे परन्तु घणा इंसानों पोता माटे आवेल न्यामत माटे विचार करी अल्लाहनों अहसान मानवाना बदले पोताना मदमा मस्त रहे छे परन्तु एक दिवसे ए मस्ती उसरी जाई छे त्यारे इंसान पोताने तदन परवश अने असहाई दशामा जुए छे जंगली कहवाती गाईपन कितली उपयोगी छे तेम खुदाई पेदा करेल तमाम वस्तुओ कोईने कोई रिते उपयोगी छे तेनों विचार करीने माना से अल्लह नो एहसान मानता रहो जोई है अन्ते पीर हैजाबाद खाते आवी पोचिया हैजाबाद खाते पुपरनू बोजन तयार करीने जमात रह जोई रही हती पीरे बोजन ने इनसाफा प्यो मोलाईयो घणी सारी संक्या मा एक ठाते या हता पीरे थोड़ी कवार रोकाई ने मोलाईयो ने इमामना फर्मानो संबढाविया अने ते पचि ते वो फरी विकट मारगे आगर बद्या हवे पचि पीरनो मुकाम आताबाद हतो आ जग्या खुबज ओछी सलामती वाड़ी हती एम तो आखो मारग बिन सलामती भर्यो हतो तेमा आताबाद खाते तो उतारा माटे कोई ज योग्य जग्या ना हती मुलाईयो सामेना पहार पर वस्वात करता हता अने त्यां पहुचवा माटे जोश बन वैती नदी पार करवानी हती परन्तु पीरने फिदाई मुलाईयो अटली तकलिफ आपवा नोता मांगता तेवो पोते पोताना स्री बाड़कोंने लईने नदीना किनारे आवया या पीरे उतारों करियो हतो सांजना पांच वगा सुधी मां तो पहार पर थी सगड़ा मुलाईयो नदीना किनारे आविने इठा थे गया पीरे जारे तेमने इमामना फर्मानों संबड़ाविया त्यारे तेवो आनन्द मां जुमी उठिया तारी 24 भी जुलाई उगनिस्तोने 23 ना पीर सबजाली आताबाद थी फरी गिलगित तरफ पाचा फरिया कारण के हवे तेवो ने जही प्रदेश मां जबानू हतू आताबाद थी गिलगित सुधी ना मारगे तेवो ये पहार नी मध्यमा एक एटलो उंडो खाडो जोयो के अंदर जोवा माटे रोकू कारता चकर आवे अने मानस पड़ी जाए आ खाडानी अंदर थी पाणी वही रही होई तेम जणायू कारण के वहता पाणी नो अवाज आवतू हतो अने तेस अवाज सांबडी ने जाणे एम लागतू हतो के अनेक सी हो एक खाडा माथी गर्ज ना करी रहा हता आस थड़े तो खुश काओं पर लाचार बनी गए खुश काओं पर थी उत्री ने पगे चाली ने पर आगर वधी शकाए तेम नहतू आटली मुसाफरी माँ आवी तकलिफ नोती आवी जया गोडावो काम नोता आविया त्याँ पकपाडा प्रवास करी हो तो अने जयाँ पकपाडा प्रवास न करी शकाए त्याँ खुश काओं उपयोगी साबित थै परन्तु हवे तो एवो मार्क आवियो के जयाँ कोडा पढ़ना चाले पगे पढ़ना चाली शकाए अने खुश काओं पर सवारी माटे नकामी बनी गए पीर मुझाए गया हवे शुक करूं खाडा माथी सी घर्ज ना करतू पाणी उचा उचा परवतो दूर दूर सुधी देखाती सांकडी अने वांकी चुकी पकडंदी अने ए पकडंदी पर देखाता भयो आब दू हिम्मत तोड़ी नाखवा माटे पुर्तु हतु परन्तु दरेक वक्ते पीर ने गेवी मदद मड़ी हती अने बद्धी मुश्केली आसान थे गई हती इमामनी दुआ जेना साथे होई छे अने जे हर्दम अने दरेक पड़े इमामनी दुआओ विचारो अने रदेमा होई छे तेनी मुश्केली मुश्केली रहतीज न थे पीर चिंता मां डुबेला हता एवा मां थोड़ाक मोलायो आवे पहुचया तेने पीर ने कहिए आप चिंता ना करशो आमें आ मार्गना ज्ञानकार छी आप अमारी पीठ पर बेशी जाओ आमें तमने लई जाईशो मीर साहिबना पुत्र पीर साथे मुसाफरी करता हता मोलायो नो प्रेम ने फिदाईगिरी जोई मीर साहिबना फड़जन्दे कईयो एक वखते आ मार्गे थोड़ाक अंग्रेजी ओफिसरो अटवाई गया हता तेमने मार्ग बतावी शक्के तेवा मानसोंनी ए वक्ते तेमने खूप जरूर हती एक मानस दित तेवो एक वक्ते 50 रूपया अपवा त्यार थेया हता छता तेमने कोई मानस नो तो मड़ी शक्यो जारे आपनी सेवा मां चमतकारी करिते गणा मानसों हाजर थे गया छे आ बदू मोलानी दयानों प्रताप नथी श्यों पीर गड़ गड़ा थे गया तेवो ये फक्त एक जवाब आपयो इमामनी दया न होई तो हूँ एक कदम पर अगर वदीशकू तेम नथी अन्ते पीर सबजाली एक मानस ने पीठ पर सवार थेया ए मानस तदन निर्भईता थी सांकड़ा पहाडी रस्ते पीर ने उचकी ने चाली रही हो हतो मोलानी स्तुती करतो करतो ए मोलाई कोई पंचातना डर वगर आगर वद्तो हतो पीर जोई रहया हता के जो सहिच पनपग लपस से तो ते अने पोते बनने एवी जगयाए गबड़ी पड़ से जहां कोई तेमने शोधी पर नहीं शके परन्तु तेमने खातरी हती के आओ कईज बननार न थी कारण के तेमना साथे मोला पोते हतो पीर तो मोलायों ना इमान अने जाफिशानी ना विचार माज लिन हता दर्रेक दस मिनिते मानस बदलातो अने आम अत्यार सुधी ना सवथी वदू विकट मार्ग ने पसार करीने पीर सबजाली एक सुरक्षी जग्याए आवी पहुंचया जो के पीर ने कहवा मा आवी हतू के नियत स्थाने पहुंचवा माटे हजू एक विकट पग दंडी पसार करवानी बाकी रहे छे पीर ने तो डद खात्री हती के एक पक दंडी पन कोई पनचातना अवरोध वगर पसार थे जशे एक पहार परती विजा पहार पर जवानू हतू अने बने पहार ना वच मा एक लाकडा नो तुकडो गोठवेलो हतो नीचे जोश बन पाणी वही रईयू हतू आ लाकडा ना टुकडा पर थी पीर ने पसार थवानू हतू जो सहेज पन समतुलता गुमावी देवामा आवे पग लपसी जाए अथवा अथवा लाकडो तुटी जाए तो नीचे थी वहतू जोश बन पाणी क्या नो क्या लई जाए परन्तु कोई ने कशीज आँच ना आवी वद्दा हेम खेम आवो खतरनाक पूलपाण वड़ंगी गया अने सामेब पार जैने सववे मोलाना शुकराना अदा करिया गिलगित थी केटलाक मोलायो अहीं आव्या हता अने तेमने भोजन तयार करीने राख्यो हतू भोजन ने इंसाफ आप्या पछी पीर आगरवद्दानों विचार करता हता परन्तु हवे गोडानी जरूर हती अने पीर पासे गोडा ना हता गोडा क्यां थी लाववा पीरे पोतानी चिंता गिलगित थी आवेला मोलायो शमक्ष व्यक्त करी तेवोई कहियों आप फिकर न करो अम्मे तेनों अगावती बंदोबस्त करी राख्यो छे जो सामेना पहाड पर थी तमारा माते गोडा आवी रहिया छे पीरे जोयू तो कितला गोडावो आ तरफ आवी रहिया हता दूर थी बकरा जेवा नाना लागता ए गोडावो ने बे मानसो दोरी रहिया हता आम अहीं पर सहाईता पहुची गई अहीं मोलाईयों नी फिदाईगरी नो एक बीजू नवू अने अनुपम द्रस्ट्य जोवा मड़ियू पीर ज्यां आवी हता ते जग्या आजू बाजू पानी थी घेराये ली हती जरे वचमा सुकी जमीन हती ए सुकी जमीन पर बे मोटा पत्रा हता तेना पर बेसी ने पी जहा किनारे सुद्धी तेमने जुलता पूल जेऊ कई देखायों बराबर जोता जणायों के एक पूल नहतों पर एक दोर्लों हतों अने ए दोर्डा पर थी कितलाक मोलायों नदी पार करी रहा हता वड़ी तेवों एक लाज नहता परन्तू तेमना साथे तेमना ना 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 बाड़को पण हता। से थी इमामना फर्मानों सांबढ़िया अने पोतानों जीवन सफड़ थयूचे एवो संतोज साथे पाचू जोखम केडिने पोताना स्थाने जाल्या गया जरे पीर पोताना साथियों साथे गिलगित तरफ आगड़ वद्या। तेवो हुन्जाना मीरनी हत पसार करीने गिलगित तरफ जता हता मार्क मां एक नानों इलाको आव्यो हतो। जेना पर मीरना वती तेमना नाना पुत्र कारोबार चलावता हता। उन्जाना मीरना ए युवान पुत्रे पीरने घणाज प्रेम्थी सतकार करियों। तेवो कुशकर मी नही हता। तेमने पीरने कहियों। मारा पितासरी नों टेलिफोन आव्यों छे। तमें खुबच विकट मार्क पसार करीने आव्या। ते माटे तेवो आपने मुबारक कियों आपे छे। अने आपनी आगरनी सफ़डनी सफ़डता इच्छे छे। मीरे मीर साहेबनों अहसान मान्यों। अत्रे पर जमात्खानों हतु अने जमात अगावती हाजर थई गई हती। जमात्खाना मा मजलीस करवामा आवी। राते एच थड़े मीर साहेबना फरजनना बंगलामा मुकाम करी। सवारना आगर वद्वामाटे तयारियों करवामा आवी। मीरना पुत्रे पीरने कहियों, जेम जेम आप आगर वत्ता जशो, तेम तेम आपने वदूने वदू मुस्तीबतोंनों सामनों करो पड़ से, वड़ी लांबे सुदी उताराना लायक कोई स्थर पर आउतू नथी. जो के पामीरनी पेले पार वस्वार करता मुलाईयोंने समाचारो मुगली आपवामा आविया छे, परन्तू तेवों तरफ थी हजू कोई जवाब आवियों न थी, आथी आपने मार्गमा कोई तकलिफ न पड़े ते माटे कितलिक प्यवस्था करवामा आवी छे. आम कही तेमने सहलाई थी, तंबू उभो थै शके, तेनी सामेब्री आने फोल्डिंग बेड पीर ना हवाले करिया. गिलगीर छे दर्यानी सपातित थी, 7,755 फुट मी उँचाये आवेलूस थर्ष छे, त्यां थी रवाना थाई पीर आगरवद्या, मुसाफरी ना बेज साधनों साथे हता, गोडा अने खुशका, पीर ए गोडा पर प्रवास आरंभ करियो, पर्ण मार्ग एटलो खडबर् हता के घोडा ना पग नी नाड़ पर उखड़ी गई, परेणा में घोडा ओना पग लोई लहान थे गया, आथी पीरे घोडा पर थी उतरी गया, अने खुशकाँ पर सवारी करे, हवे बरफ नो प्रदेश शरू थयो, अने पहाडों पर बरफ सिवाई अन्य कशूर पर दे खाता बरफ ना मिनारा, आ मार्क पर मोलानी दया थी पसार थे गयो, तारीक 25 जुलाई 1923 ना पीर सबजाली कोताना साथियो साथे उमकान नामनी जग्याई आव्या, अहीं रात रोकाई तारीक 26 जुलाई 1923 ना सुसानी नामनी जग्याई आव्या, अहीं चाने इंसाफ पची सगड़ाओ, पशु जेवु विचीत्र नाम धरावननार स्थडे आवी पहुंचिया, आ सगड़ा स्थडोए मोलाईयो वस्वात नोता करता, पीर ना पुत्रे आपेल तंबुने उभो करी, फोल्डिंग बेद पर सभु आराम करता, अने पची आगर वत्ता, तारीक सित्याविस मी जुलाई, ओगनी सोने त्रे इसना, पीर सबजाली, पशु थी एक एतिहासिक नाम धरावनार स्थडे जवाना रवाना थया, ए स्थड हतू खाइबर, पशु थी खाइबर सुदिनो मार्ग कापो तो जंगली गाई माटे पन दुशकर बनी गयो हतो, मार्ग खाइबर, तो उन्डा खाड़ मां गबरी पड़ाई, खुशकाओने मार्ग कापता भारे तकलीफ थती हती, तेम गाई पर थी उत्री ने पण, पगे चाली ने आगरवधी शकाई, तेम ना हतू, जंगली देखाती गाई अहीं पण, खुबज काम आवी, तेना परत सवार करी ने अंते सव हेम खेम खैबर ना दर्वाजा मां दाखल थया, खैबर नो निरिक्षन करता, पीर ने जणायो के आ अत्यन सुरक्षित जग्या हती, खैबर पासे कुदरती उन्डी उन्डी खायो हती, उन्डी जमीन हती, अने उंचा पर्वत पर आस्थर आवेलू हतू, एक गामडू अहीं वसेलू हतू, खैबर ने एक प्रविश्ट द्वार पन होआनू जोवा मडियो, जे खुबज जूना समयनू होई तेम जणायो, ए वक्ते हुन्जाना मीर ना ताबा मां आस्थर हतू, अगावना वक्त मां जारे हुन्जा कोई आपित्ती मां घेरातू, त्यारे सगडा खैबर मां आस्थरिय लेता, कारण के आ जग्या कुद्रती रिते सुरक्षित हती। तेमने इमामना फर्मानों संबडावया, अने तेवोना रदयो आनन्ती भराई गया। मिशकार खाते आवया। जे जग्या दर्यानी सपाती थी आठचार छसोने सिंतेर फुटनी उचाए आवेल हती। गिर्चा थी मिशकार सुदिनो अटपटो मार्ग खुशकाओं पर बेसिनेच पसार करवामा अवयो। सानना चार वागे सगड़ा मिशकार पहुँची गया जया सगड़ा मोलायो वस्वाट करता हता। पीर जयारे मिशकार पहुँचया तयारे कुशकर ठंडी हती। ते मज सांचपन पड़ी गई हती। ते थी बिजा दिवस सवार पर मजलिस राखवा मावी। आमोजब तारीक 30 मी जुलाई 1923 ना सवारे दस कला के मिशकार खाते मजलिस करवा मावी। जयमा पीरे वायस करी अने जमात ने इमाम ना फरमानों संबड़ाविया। मिशकार खाते बे अंग्रेज अमलदारों पीरनी मुलाकाते आवया। जयमने पीरने वपोर ना भोजन माटे आमंत्र ना पियो। स्थानिक तार ने टपाल खाता ना आ ओफिसरों हता। पीर ते ना बंगला पर भोजन माटे गया जया ए अंग्रेज योई पीर नो प्रें सतकार करियो। आ अंग्रेज ओफिसरों ना बंगला मां अलती थी मीर सहे बे कोल करियो। हतो मीर सहे बे फोन पर पीर साथे वाचित करी। मीरे कईयू मिशकार मां मारी सरहत पूरी थाई छे। अने त्यासुदी आप पर खेरियत थी पहुंची गया छो तेथी मने घणो आनन थयो छे। मीरे घणी सकबडो आपी हती। तेथी पीरे फोन पर आभार मान्यों अने पची सव जमार ने इंसाफ आपवाला गया। जमार ती परवारी गया पची ए अंग्रेज ओफिसरे पीर ना हात मां एक पुस्तक बुक्य। अने पीर ए पुस्तक ना अवलोकन मां पौरो आई गया। शुकरन लिला वाल-घंदुलिला, शुकरन लिला वाल-घंदुलिला। झाल